नमस्कार, मैं हूं आशीष चित्रांशी और आप देख रहे हैं the news launcher. इस देश में पर कैपिटा इनकम बढ़े या न बढ़े, लेकिन ईडी में अगर आप नौकरी करते हैं, ईडी के अफसर हैं, तो आपकी कमाई दिन दूनी रात चौगुनी बढ़नी तय है। क्योंकि अब इस वक्त ईडी में जो रिस रिश्वत है, घूस घूस के रेट तरक्की पर है, ग्राफ ऊपर की तरफ है। प्रति व्यक्ति आय में हमसे आगे बांग्लादेश भी निकल चुका है, लेकिन ईडी के अफसरों की कमाई के सामने अच्छे अच्छे व्यवसाय, मोदी जी के स्टार्टअप इंडिया वाले लोग, आत्मनिर्भर इंडिया वाले लोग सब पीछे छूट रहे हैं। आपको याद होगा राजस्थान में पंद्रह लाख की रिश्वत लेते रंगे हाथ पकड़ा गया अफसर और उसके साथ उसका एक सहयोगी भी था। खैर, हम राजस्थान वाले मामले को बताएंगे, लेकिन ताजा मामला तमिलनाडु से है। रेट बढ़ा है। जयपुर में पंद्रह लाख रुपए जो ईडी वाला अफसर मांग रहा था, दक्षिण यानी तमिलनाडु के डिंडीगुल जाते जाते उसमें किराया भी जुड़ गया। भाई दक्षिण भारत तक गया तो किराया ज्यादा लगा, तो किराया जुड़ गया उसमें बीस लाख रुपए। अंकित तिवारी नाम है साहब का, ईडी के अफसर हैं, इनकी आईडी वायरल हो रही है, ट्विटर पर इनकी आईडी लगातार शेयर की जा रही है, यानी ट्विटर यानी एक्स। आप भी देख लीजिए तिवारी जी को। ये अंकित तिवारी जी ईडी के अफसर हैं। एक निजी व्यक्ति डिंडीगुल में उसके साथ मोल भाव कर रहे थे, जैसे जयपुर में चिट फंड वाले के साथ आपको याद होगा जयपुर में हुआ क्या था। चिट फंड का एक मामला था, नॉर्थ ईस्ट में केस था, उसकी संपत्ति जब्त हो सकती थी, गिरफ्तारी हो सकती थी। ईडी का एक अफसर अपने सहयोगी के साथ पहुंचा, कहा भाई सत्रह लाख रुपए में डील डन करो, सत्रह लाख रुपए दो, न गिरफ्तारी होगी न संपत्ति जब्त होगी, मौज में रहोगे। सत्रह लाख रुपए की डिमांड थी, पंद्रह लाख रुपए में सौदा डन हो गया। पंद्रह लाख रुपए लेते हुए रंगे हाथों राजस्थान की एंटी करप्शन ब्यूरो ने धर दबोचा ईडी के अफसर को। उसके बाद कुछ वक्त तो ईडी भी सदमे में रही, कोई बयान तक नहीं आया। कुछ वक्त गुजरने के बाद एजेंसी ने बयान दिया कि नहीं, हम इन पर एक्शन करेंगे, मामला दर्ज कर लिया है। हालांकि ईडी मामला दर्ज करती उससे पहले अशोक गहलोत की सरकार ने उनकी खोज खबर ढंग से ले ली थी। ईडी उस वक्त राजस्थान में चारों तरफ मंडरा रही थी। यहां तक कि कांग्रेस के एक प्रत्याशी को मतदान के दिन ही कॉल कर लिया था। हालांकि इससे पहले 2 नवंबर की बात है, जब 2 नवंबर को ईडी के दोनों कारिंदे, एक अफसर और एक सहयोगी गिरफ्तार हुए। अब फिर तमिलनाडु से जोड़िए इसको, ये 15 लाख 20 लाख में वहां पर जाकर के, जिसको कहा हमने रिश्वत की रेट में बढ़ोतरी, तो रिश्वत की रेट में, रेट में बढ़ोतरी 15 लाख का वहां जाकर के 20 लाख मांगा अंकित तिवारी ने। 20 लाख रुपए लेते हुए ये भी रंगे हाथ धरे गए हैं। ईडी का मामला तमिलनाडु में पिछले करीब 8 महीनों से हलचल पैदा किए हुए है। जून का महीना था जब बालाजी सेंथिल, जो मंत्री हैं, स्टालिन के सरकार में मंत्री हुआ करते थे, उनको ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग के केस में गिरफ्तार किया। आपको याद होगा उस वक्त गिरफ्तारी के तत्काल बाद बालाजी सेंथिल की तबीयत बहुत बिगड़ गई, उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया, सर्जरी हुई उनकी। सर्जरी होने के बाद की वो तस्वीर याद करिए जब स्टालिन अस्पताल में मिलने गए बालाजी सेंथिल से, उस मुलाकात की तस्वीरें बाहर आईं तो कहा गया कि ईडी के साथ सहयोग करने के लिए तो तैयार ही थे, आप पूछताछ करते। इस कंडीशन में जहां पर कुछ भी नहीं, क्योंकि अस्पताल में सर्जरी हुई, सब सामने आ गया। बालाजी सेंथिल को 30 तारीख को वहां के राज्यपाल सी टी रवि बर्खास्त कर देते हैं 30 जून को। हड़कंप मचता है तमिलनाडु की सियासत में। स्टालिन मोर्चा खोल देते हैं राज्यपाल के खिलाफ और आखिरकार राज्यपाल बैकफुट पर जाते हैं, अपना फैसला वापस लेते हैं। तमिलनाडु उन राज्यों में है जिन राज्यों में ईडी का कहर जारी है। ईडी का कहर कहाँ है? जहां जहां भाजपा की सत्ता नहीं है। बंगाल में, छत्तीसगढ़ में, बिहार में, झारखंड में, राजस्थान में, तमिलनाडु में, केरला में, इन सभी राज्यों में ईडी लगातार सक्रिय है, जिसे हम लोग कहते हैं कई बार मोदी के छापेमार। ये छापेमार उन्हीं राज्यों में कदम रखते हैं जिन राज्यों में भाजपा का शासन नहीं होता है। ऐसा उदाहरण कहीं मिलता ही नहीं है। मध्य प्रदेश में पटवारी घोटाला, पटवारी भर्ती में कितने उसके तथ्य सामने आए, वीडियोज सामने आए।
वीडियो पर, कुछ मीडिया हाउस के वीडियो पर बोलते हुए छात्र नजर आए कि हमसे इतना मांगा गया, ये रेट था, सब कुछ, लेकिन वहां पर कोई संज्ञान नहीं। नरेंद्र तोमर, उनके पुत्र देवेंद्र तोमर, वीडियोज की एक श्रृंखला आई, part one, part two, part three, लेकिन क्या मजाल की ईडी के कान पर जूं रेंग जाए, कोई कार्रवाई नहीं, संज्ञान तक नहीं लिया गया। ईडी, सीबीआई, IT किसी ने संज्ञान नहीं लिया। वीडियो देखा, मजा लिया और आगे बढ़ गए, संज्ञान नहीं लिया, मजा पूरा ले लिया। खैर, ईडी की इस कार्यप्रणाली से पूरा देश वाकिफ हो चुका है। अब तो ईडी के एक्शन के बाद सामान्य परसेप्शन ये बनना हो, शुरू हो गया है कि छापेमारी हुई है, यानी मोदी जी और भाजपा जिसके यहाँ छापेमारी हुई उससे घबराए हुए हैं, डरे हुए हैं। लेकिन अब ईडी के अफसर शिकंजे में आना शुरू हो गए हैं। बड़ी बात यह है, राजस्थान में धरे गए दो, तमिलनाडु में धरे गए एक, बंगाल में खुली चुनौती ममता बनर्जी की कि करो आओ गिरफ्तार, कितने करोगे गिरफ्तार। उन्होंने तो ये भी नहीं कहा कि ईडी के बदले ईडी को गिरफ्तार करेंगे, ईडी आओ गिरफ्तार करो ईडी वाले, हम भाजपा वालों को, बंगाल की पुलिस भाजपा वालों को अंदर डालेगी। तुम भ्रष्टाचार में बदनाम करोगे, हम व्यभिचार में बदनाम कर देंगे, जेल में डाल देंगे, और चार के बदले आठ। तो क्या जैसे जैसे एक पूर्वांचल में कहावत है, किसी जमाने में अखबार की हेडलाइन बना था, मायावती से जुड़ा गठबंधन का मामला था, और अखबारों में उस दौर के एक पत्रकार ने इसको हेडलाइन बना दिया था, काहे बदे इतना इतराइल बाड़ू चिरई, गवना के दिन नियराइल बाए चिरई। पूर्वांचल के लोग हो सकता है इसको समझ रहे हों कि काहे बदे इतना इतराइल बाड़ू चिरई, गवना के दिन नियराइल बाए चिरई। तो शायद ईडी को भी ये आभास हो गया है कि गवना के दिन नियराइल बाए चिरई, यानी अब जाने का वक्त करीब आ रहा है, तो शायद इसी वजह रेट भी बढ़ गए हों, इसी वजह से कि जल्द से जल्द जितनी वसूली हो जाए। लेकिन इसी रेट बढ़ाने की कवायद में ऐसा न हो कि जाते जाते सत्ता तो भले जिसकी है उसकी चली जाए, ये लोग सलाखों के पीछे सत्ता जाने से पहले अफसर ही सलाखों के पीछे नजर आए। दो राज्य तो इसकी गवाही दे रहे हैं, तस्दीक कर रहे हैं इसकी। फिलहाल देखते हैं कि ईडी की रिश्वतखोरी का कारवां यहीं रुकता है या रेट बढ़ाते हुए किसी और राज्य में प्रवेश करता है। इंतजार रहेगा और ऐसा कुछ होगा तो आप तक हम जरूर लाएंगे, क्योंकि ईडी की खबर है।
छापेमारों की खबर है, मनी लॉन्ड्रिंग पर कंट्रोल लगाने वालों की खबर है, भ्रष्टाचारियों की खैर लेने वालों की खबर है, तो इनकी खबर तो आप तक आनी ही चाहिए। फिलहाल इस वीडियो में मुझे इजाज़त दीजिए, देखते रहिए the news launcher. नमस्कार।